हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूटूब चैनल और आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं किलास 12 का चेप्टर 1 टेज मी तू लिसें लॉड के कुश्चन्स एंड आंसर्स और इनके बारे में आज हम डिसकस करेंगे क्योंकि बहुत से लोगों की डिमांड आ रहे हैं कि सर आप कुश्चन आंसर्स भी कभी वीडियो बनाईए ओके तो इस वीडियो में हम आपके सामने लेके आया हैं तो देखे यहां पर हम इसके कुश्च कुश्चन को देखते हैं तो जब हम इसके फर्स्ट कुश्चन को देखते हैं जिसमें लिखा हुआ है इसका अर्थ है कि ऐसे लोग जो हमारे पास में हैं, वो हमें क्या संदेश देते हैं, तो आंसर है, यान कि वे हमें यह मैसेज देते हैं कि हमें उनकी तरफ ध्यान देना चाहिए. एसे कौन से लोग हैं, जो हम से फार हैं, अर्था जो हम से दूर हैं, एसे लोग कौन हैं? So, according to the poet, the people, the people who are oppressed, who are suffering, and who cannot tell their woes are far from us. यानि ऐसे लोग, जो oppressed हैं, यानि कि जो सताय हुए हैं, जो suffering हैं, यानि जो किसी चीज से ग्रसत हैं, who cannot tell their woes, जो अपने दुखों को नहीं बता सकते हैं, वे लोग हम से दूर हैं. Okay, come to the next question. Whom does the poet wish to trust? Whom का अर्थ होता है, किसको कवी चाता है, कि हम किसको ट्रस्ट करें, अर्थात, किसकी बात पर विश्वास करें? Okay, इसका अंसर है, the poet wishes to trust our inner voice that is of his causes. कवी इच्छा रखता है, कि वह अपनी inner voice, अर्थात, जो उसकी अंतर आत्मा हैं, अंदर की जो आवाज उस पर विश्वास रखे, कि जो हमारी क्या होते हैं, एक conscious, conscious का मतलब होते हैं, एक सचेत करने वाली आवाज, यानि कि जो हमारी अंतरात्मा होती हैं. अब हम चलते हैं इसके नेक्स्ट कुश्चिन पर. When, when does the poet with to listen to the voice of God? When यानि होता है, कभी, कभ चाहता है कि वो इश्वार की आवास सुने? The poet wishes to listen to the voice of God almost all the time. कभी चाहता है कि वो इश्वार की आवाज हर समय सुने? Whether he is busy or he is a boredom. चाहे वो west हो, चाहे वो boredom, यानि कि बूर हो रहा हो. He is certainty or doubt. चाहे वो किसी चीज़ को लेकर आश्वास्त हो, निश्चेत हो, चाहे वो किसी संदे में हो, और in noise for silence. चाहे वो किसी पिकार के shore में हो, और यहाँ पे, फोर की जगा पे, friends, आप इसमें और लिख सकते हैं, चाहे वो silence में हो. In what order does the poet wish to listen to the voice? Do you find any significance in that? In what order? किस क्रम में कभी चाहता है कि वो God की voice सुने? Do you find any significance in that? क्या आप इसमें कोई महतुता देखते हैं? Answer The poet wishes to listen to the voice in the following order. कभी निम लिखित क्रम में इस्वर की आवाज को सुनना चाहता है. The voice of the people who are nearest to him. यानि सबसे पहले जो लोग उसके पास हैं, वो उसकी आवाज सुनना चाहता है. Second, the voice of the suffering people who are far from him. Second number पे वे लोग जो उसके दूर हैं, वो उनकी आवाज को सुनना चाहता है. Third, the voice of conscious, यानि कि जो उसकी अंतरातम हैं, उसकी आवाज. And fourth, the voice of God. और अंत में जो इस्वर की आवाज है, वो उसको सुनना चाहता है. तो यह वो करम है, जिस करम में वो अपने जो लिसन है, वो सबकी आवाज है, वो को सुनना चाहता है. आगे लिखा है. This order is significant as the poet wants to recognize. अब यह जो ओर एकरम है, यह एक महत्त है, महत्पूर है. क्योंकि, the nearest people whom he had neglected, क्योंकि जो हमारे पास में लोग होते हैं, उनको हम जातर निगलेक्ट कर देते हैं. Then he wishes to listen to the oppressed old. तो इसलिए कभी चाहता है, विच्छा रखता है, कि जो oppressed लोग हैं, जो सताय हुए हैं, हम उनकी जो voice है, उसको पहले हम सुने. This source that he wishes to start. और इससे यह जाहर होता है, कि हम सुरुवात से कोशिश कर सकते हैं. Taking care of people first who are close and then to oppressed people. और यह मान सकते हैं, जो हमारे पास में हैं, उनकी आवाज को हम सरपतम सुने. Then he is listening to his consigns and ultimately to God secure. और इसके बाद जो हमारे करम हैं, उस करम में हम आवाज सुने. To the God source, hit growth जिससे हमारे आवाज पहुँचे and his aim of attain salvation. और हम उस मुख्ष की प्रापती को सुरुकार करें, यानि कि हमें मुख्ष मिल सके. अब बढ़ते हैं इसके अगले कोशन की तरफ. What do you suppose the hopeless, the forgotten and the anguished want to tell us? आपके अनुसार, जो लोग hopeless हैं, यानि कि आशाहीन हैं, जो forgotten हैं, यानि कि जो भोले बिसरे लोग हैं, और जो anguished हैं, वी हमसे क्या कहना चाहते हैं? हमारा आंसर है, the hopeless, forgotten and the anguished and the people want to tell us, अब जो hopeless हैं, जो forgotten हैं, और जो यहाँ पर anguished हैं, यहाँ पर हम angular के स्थान पर anguished लिखेंगे, ठीक हैं, they want to tell us about their sufferings, वो लोग चाहते हैं कि उनकी जो sufferings हैं, यानि कि जिससे वो गर्सेत हैं, दुखी हैं, ठीक हैं, and pled to us to help them, और वो हमसे pled करते हैं, प्रारतना करते हैं, कि हम उनकी मदद करें, out of their miserable condition, और उनको जो उनकी इस पकार की जो miserable condition हैं, उससे हम उनको बाहर निकालें, ओके फ्रेंड्स, अब हम आते हैं, इसके अगले question पर, How could listening to one inner voice be helpful? किस पकार एक अंतर आत्मा को सुनना सहायक हो सकता है? अंसर है, listening to one inner voice is helpful in making less afraid and sinless, listening यानि कि सुनना, अपनी अंतर आत्मा को सुनना, एक बहुत प्रेकार सायक हो सकता है, इससे क्या होगा? हम less afraid यानि कम भाइभीत होंगे और sinless और पाप रहत बनेंगे, ओके? अब हम आचुके हैं इसके last question पर, what is the overall mood of the poem? यह जो प्रिशन है, यह हमें यह बताता है कि जो हमारी कविता है, उसका overall, यानि कि जो कुल्म लाकर इसका mood, यानि साहरांस क्या है, भावार्थ क्या है? अंसर, the overall mood of the poem is of devotion to God, it is a prayer to God, और इस जो poem है, यह जो हमारी poem, इसका overall mood यह है, कि हम जो इश्वर हैं, उसके प्रती devotion, यानि कि एक भक्ती, शो करें, और यह जो हमारी prayer है, यह कविता के एक form में है, इस जो हमारी prayer to God, और यह हमारी एक prayer है, ओके? तो यह था friends, हमारा class 12 का chapter 1, जिसके question answer मैंने आपको इस वीडियो में बताएं, इसके बाद हम इसका chapter 2 का वीडियो बनाएंगे, ओके? तो आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो, तो इसको please comment कीजिए, like कीजिए और share कीजिए, thank you.